हेलो बच्चों, अब तक हमने सेनापति में पढ़ा था ऋतु वर्णन में गर्मी, वर्षा। आज हम पढ़ेंगे शरद। तो शरद ऋतु का वर्णन हम पढ़ेंगे। तो पावस निकास ताते पायो अवकाश, भयो जोने को प्रकाश, शोभा शशि रमणीय को। विमल आकाश होत बारिज विकास, सेनापति फूले कास, हित हंसन के जिय को। छितिन गरद मानो रंगे है हरद, साली सो सोहत जरद को मिलावे प्राण पिय को। मत है दुरद मिट्यो खंजन दरद, ऋतु आई है सरद सुखदानी सब जीव को। पहले शब्द देख लो बच्चों, पावस वर्षा ऋतु, निकास निकलना, जो न है चांदनी, विमल स्वच्छ साफ सुथरा, बारिज कमल, हंसन हंस पक्षी, क्षिति धरती, साली धान की बालियाँ, दुरद हाथी। तो यहाँ पर हम पहले अब अर्थ देखेंगे। तो कवि सेनापति वर्णन करते हैं, पावस निकास कि वर्षा ऋतु की समाप्ति हो गई है और आकाश स्वच्छ हो गया है। तो पावस निकास और वर्षा ऋतु बीत गई है। ताते पायो अवकाश, उस की समाप्ति होने पर, उससे अवकाश या उससे मुक्ति मिलने पर, भयो जोनह को प्रकाश, चांदनी का प्रकाश हो गया है, चारों ओर फैल गया है। शोभा शशि रमणीय है को, और चंद्रमा भी सुंदर शोभायमान हो रहा है। विमल आकाश, आकाश बादलों से रहित होने से निर्मल हो गया है। होत बारिज विकास, और कमल खिलने लगे हैं। सेनापति फूले कास, कवि सेनापति कहते हैं पृथ्वी पर कास नाम के पौधे फूलों से लद गए हैं। हित हंसन के जिए को, हंस पक्षियों के हृदय प्रसन्न हो रहे हैं। क्षिति न गरद, पृथ्वी में कहीं भी धूल नहीं है, यानी वातावरण चारों तरफ से साफ हो गया है। मानो रंगे है हरद साली, तो ऐसा लगता है मानो धूल का नाम भी नहीं है। सोहत जरद और को मिलावे प्राण, हर मानो रंगे है हरद साली, धान के पौधे हल्दी के रंग में से पीले होकर सुंदर दिखाई देने लगे हैं। सोहत जरद, ऐसे समय में प्राणों से प्रिय कोई मुझे मिला दे। सो, सोहत जरद को मिलावे प्राण पिय को, तो इस तरह से जो चारों ओर से चांदनी खिली हुई है, ऐसे समय में कोई मुझे अपने प्रियतम से मिला दे। तो मत है दुरद, हाथी मद से मदमस्त हो रहे हैं। मीठो खंजन दर्द, और खंजन पक्षियों का दुख नष्ट हो गया है। ऋतु आई है सरद, अब क्यों नष्ट हो गया कि संसार के समस्त प्राणियों को सुख देने वाली, सुखदानी सब जीव को, सभी संसार के प्राणियों को, जीवों को सुख देने वाली शरद ऋतु का आगमन हो गया है। तो यहाँ पर है अनुप्रास, यमक, उल्लेख और उत्प्रेक्षा अलंकारों का प्रयोग हुआ है बच्चों। अगला है फिर अब शिशिर ऋतु का वर्णन है कि शिशिर में शशि को स्वरूप पावे सविता हूँ, घाम हूँ में चांदनी की दूती दमकती है। सेनापति होत शीतलता है सहस गुनी, रजनी की झाई बासर में झमकती है। चाहत चकोर सूर और दृग छोर करी, चकवा की छाती तजी धीर धसकती है। चंद के भरम होत मोद है कुमोदनी को, शशि शंख पंकजनी फूल फूली न सकती है। पहले शब्द देख लो बच्चों। सविता मतलब सूर्य, घाम मतलब धूप, रजनी मतलब रात, बासर मतलब दिन, सूर मतलब सूर्य, धीर मतलब धैर्य, मोद मतलब प्रसन्नता और संग शंका। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं किस तरह का शिशिर ऋतु का वर्णन किया है कि शिशिर में शशि को स्वरूप पावे सविता हो। कवि सेनापति कहते हैं कि शिशिर या सर्दी की ऋतु में सूर्य का तेज कम होने से वह चंद्रमा का सा शीतल स्वरूप को ग्रहण कर लेता है। चंद्रमा क्योंकि सूर्य भी है वो ज़्यादा तपता नहीं है, तो सूर्य जो तपने वाला सूर्य था गर्मी में, वो अब इस शिशिर ऋतु में आकर के चंद्रमा का आभास कर देने लगा है, यानी ज़्यादा गर्म धूप में भी अब चांदनी की चमक एवं शीतलता प्रतीत होने लगी लगती है। घाम हूँ में यानी इसकी धूप में भी चांदनी की दूती दमकती है, चांदनी की सी शीतलता प्रतीत होती है या दमकती है। सेनापति होत शीतलता है सहस गुनी, और कवि सेनापति कहते हैं कि इस ऋतु में शीतलता के हजार गुना बढ़ जाने से, यानी सर्दी के हजार गुना बढ़ जाने से रजनी की झाई बासर में झमकती है। अब हजार गुना जो शीतलता बढ़ गई है तो दिन में भी रात का आभास होने लगता है, यानी जैसी रात में ठिठुरन होती है तो दिन में भी मानो ठिठुरता है, तो ऐसा लगता है जैसे कोई रात ही चल रही हो, तो दिन में भी रात की ठिठुरन का आभास होने लगता है। तो रजनी की झाई बासर में झमकती है, चाहत चकोर सूर और दृग छोर करी। तो यहाँ पर अब वो आगे कह रहे हैं कि सूर्य का प्रकाश एकदम मंद पड़ने से चकोर को उसमें चंद्रमा का भ्रम होने लगता है। चाहत चकोर, चकोर भी कामना करने लगता है। सूर और द्रग छोर करी, सूर्य का प्रकाश मंद पड़ने की वजह से उसे भी है मानो चंद्रमा का आभास या भ्रम होने लगता है। इस कारण चकवा की छाती तजी धीर धसकती है, इस कारण वह सूर्य की ओर एकटक देखने लगता है तथा चकवा पक्षी के मन में भी दिन को ही रात समझने की भ्रांति से वियोग की आशंका होने लगती है। ये संसार में भ्रांति है या संसार में कह लो एक मिथक बना हुआ है कि चकवा और चकवी रात में बिछड़ते हैं और दिन में मिल जाते हैं। तो सूर्य जब तेज, सूर्य का तेज भी चंद्रमा के समान शीतल हो जाता है तो उनको लगता है कि अब हमारा बिछुड़ना रात और दिन एक जैसा ही चलने लगेगा। चंद के भरम होत मोद है कुमोदनी को, और कुमोदनी भी सूर्य के में चंद्रमा का भ्रम होने से प्रसन्न होने लगती है, क्योंकि क्या कहते हैं कि जल में बसे कुमोदनी, चंदा बसे आकाश, जो जाही को भावता सो ताही के पास कहा जाता है। क्योंकि चंद्रमा को देखकर कुमोदनी खिल जाती है, तो चंद्रमा का, सूर्य में भी चंद्रमा का आभास होते से चंद्र कुमोदनी है वो प्रसन्न हो जाती है और वो प्रसन्न होकर के उसमें भी है कि चंद के भरम होत मोद है कुमोदनी को। चंद्रमा, सूर्य में चंद्रमा का भ्रम होने से कुमोदनी में प्रसन्नता है। शशि संक पंकजनी फूली न सकती है। और अब यहाँ पर क्या है, और कमलिनी है इसी भ्रम में विकसित नहीं हो पाती है कि कमलिनी है, क्योंकि वो सूर्य को देखकर खिलती है तो सूर्य का आभास चंद्रमा में होने लग जाता है, तो चंद्रमा की शंका के मारे कमलिनी भी है वो खिल नहीं पाती है, फूल नहीं पाती है, विकसित नहीं हो पाती है। तो यहाँ पर अनुप्रास, भ्रांतिमान और अतिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है बच्चों। अगला है बसंत, ऋतुओं में अगला है बसंत, जो एग्जाम की दृष्टि से भी लगा लो। बरन बरन तरु फूले उपवन बन सोई चतुरंग संग दल लही यतु है। बंदी जी में बोलत बिरद वीर कोकिल है, गुंजत मधुप गान गुण गही यतु है। आवे आस पास पुहुपन की सुबास सोई सौंदे के सुगंध मांझ सने रही यतु है। शोभा की समाजु सेनापति सुख साजू आजू आवत बसंत ऋतु राजू कही यतु है। बसंत को राजा, ऋतुओं का राजा कहा जाता है। तो इसी ऋतुओं के राजा को किस तरह से, क्योंकि एक राजा आता है, उसका, उसकी सेना आती है, उसके दंद फंद आते हैं, उसके चारों ओर उसकी गुणगान करने वाले उसके वो आ, बंदी आते हैं, और साथ ही उसके साथ साथ में उसके झंडे, उसके दल और सब चलते हैं। तो इसी तरह से यहाँ भी बसंत आने पर किस तरह से प्रकृति में परिवर्तन होता है, तो वही मानो उसकी सेना है। तो इसका इन्होंने वर्णन किया है। तो पहले शब्दार्थ देख लो बच्चों। बरन बरन कई रंगों के, कई वर्णों के, लहियतु दिखते हैं, जिमी जैसे या तरह है, बिरद प्रशंसा या यश, मधुप भंवरा, गहियतु ग्रहण करना, पुहुपन की फूलों की, मांझ मध्य या भीतर। तो यहाँ कवि बसंत ऋतु का वर्णन करता है और कहता है बसंत ऋतु में बरन बरन तरु फूले उपवन बन, वनों और उपवनों में अनेक प्रकार के रंग बिरंगे फूलों से वृक्ष और लता सुशोभित हो रही है या शोभायमान हो रही हैं। सोई चतुरंग संग दल लहियतु है, साथ ही उन पर रंगीन पत्ते दिखाई देते हैं, क्योंकि कोंपल फूटने लगती है बसंत में। तो वो कहता वही मानो उस बसंत ऋतु राजा की चतुरंगिनी सेना हो। बंदी जिमी बोलत बिरद वीर कोकिल है, तो चारों ओर मानो कोयल की आवाज़, कोयल कूक रही है और ऐसे कोयल कूक रही है जैसे लगता है कि मानो उस बसंत ऋतु रूपी राजा की बंदीजन वीरों का यशगान किया करते हैं, वैसे ही वहाँ पर बंदीजन हैं उसके, वो उस राजा का गुणगान कर रहे हैं, कोयल की आवाज़ में गुणगान कर रहे हैं। गुंजत मधुपगान गुण गहियतु है और चारों ओर भंवरे गुंजार करके गुणगान करते से प्रतीत हो रहे हैं। आवे आसपास पुहपन की सुबास सोई, और आसपास में फूलों की सुगंध आती रहती है। चारों ओर राजा जब आते हैं तो इत्र चारों ओर फैला दिया जाता है, तो वैसे ही बसंत राजा आ रहा है तो चारों ओर फूलों की सुगंध फैली हुई है। सौंदे के सुगंध मांझ सने रही यतु है, तो वे जैसे सौंधी सौंधी सुगंध से घिरे रहते हैं। शोभा को समाजु सेनापति सुख साजू आजू, ऐसा लगता है कि ऋतुराज बसंत एक राजा की तरह आ रहा है और प्राकृतिक शोभा का साज सजाए हुए उनका सेनापति भी उनके साथ आ गया है। तो शोभा को समाजू, सारा समाज सुंदरता से भर गया, प्रकृति सुंदरता से भर गई। यहाँ समाज का मतलब सिर्फ प्रकृति नहीं, धरती सुंदरता से भर गई है। तो सेनापति कवि कहते हैं सुख साजू आजू, सभी को ही सुख प्रदान करने के लिए आज आवत बसत ऋतुराज कही यतु है। तो इस तरह से ऋतुओं का राजा बसंत आ रहा है, ऐसा कहा जाता है या कहा गया है। अगला हम कल करेंगे। धन्यवाद बच्चों।